Hi everyone. Today we are going to discuss about Because I Could Not Stop Death, written by Emily Dickinson. इस पोएम को लिखा गया था 1863 में। सो पोएट कह रही हैं, मैं मौत के लिए नहीं रुक पाई, पर मौत मेरे लिए रुक गई। और मैं उस कैरेज में बैठी, कैरेज मतलब जो बग्गी होता है, तो मैं उस कैरेज में बैठी, उस कैरेज में ओनली दो लोगों की जगह थी, जिसमें मैं बैठी ना उसमें दो लोगों की जगह थी। बस इतने ही लोगों की कैरेज में जगह थी, मतलब दो लोगों की उस कैरेज में जगह थी जो उसमें बैठ सकते थे। पोएट कह रही हैं, हम धीरे धीरे जा रहे थे क्योंकि मौत को ना जल्दी नहीं थी। मैंने अपना काम और मैंने अपना आराम छोड़ दिया था क्योंकि डेथ मुझे लेने आया था, इसलिए मैंने अपना क्या छोड़ दिया था, आराम और काम पीछे छोड़ दिया था क्योंकि डेथ मुझे लेने आया था। अब पोएट कह रही हैं, हम एक स्कूल से गुजरे जहां पर बच्चे एक सर्कल बनाकर ना खेल रहे थे, एक ग्राउंड में बच्चे सर्कल बनाकर खेल रहे थे। और हम खेतों से भी गुजरे जहां पर ग्रेन उग रहे थे, मानो ऐसा लग रहा था जैसे वो हम लोग को घूर घूर के देख रहे हैं। और हम सूरज के पास से भी गुजरे जब वो घूर रहा था। जब हम सूरज के सामने से गुजर रहे थे तो मानो ऐसा लग रहा था जैसे सूरज हमारे सामने से गुजर रहा है। जब सूरज ने ऐसा किया ना, तो वो जो ओस थी वो बनने लगी और वो बहुत ही ज़्यादा ठंडी थी, मानो ऐसा लग रहा था जैसे वो ओस हिल रही हो। अब पोएट कह रही हैं, मैंने जो गाउन पहना था वो बहुत ही ज़्यादा पतला था और मेरा जो स्कार्फ था ना वो भी बहुत ही ज़्यादा हल्का था, तो मुझे ठंड लग रही थी। अब यहाँ पोएट एक घर की बात कर रही हैं और वो बोल रही हैं, हम एक घर के सामने रुके। वो घर ऐसा लग रहा था जैसे वो घर ज़मीन में ढसता चला जा रहा है। वो घर ज़मीन में दबा हुआ था और उस घर की जो रूफ थी ना, जो छत थी, वो भी दिखाई नहीं दे रही थी और उस घर की ज़मीन धसी हुई थी। उस दिन के बाद कई सारी सेंचुरीज बीत चुकी हैं और ऐसा लगता है कि अभी एक ही दिन हुआ है। उस दिन से मैंने ये जाना, वो जो बग्गी था ना, वो जो कैरेज था, उसके जो घोड़े थे उनके सर ना मुड़े हुए थे, यानी उनके जो सर थे वो डेथ की तरफ मुड़े हुए थे। सो, यहीं पे हम लोग की पोएम फिनिश होती है। I hope कि आपको ये पोएम अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये पोएम अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.